नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। बात करेंगे दोस्तों आज sal steel limited के बारे में। दोस्तों बात करें तो स्टील सेक्टर का penny stock है और पिछले कुछ टाइम से रिटर्न्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे देखने को मिले हैं। आज एक बार फिर से यहाँ पे सिक्स परसेंट का जो है अपर सर्किट आपको देखने को मिला है और इसी के साथ अगर मैं स्टॉक के प्राइस की बात करता हूँ तो स्टॉक इस समय लमसम अपने 52 वीक्स के एकदम हाई के ऊपर आपको देखने को मिल रहा है। तो वही डिस्कस करेंगे कि यहाँ से क्या नेक्स्ट फ्यूचर स्टॉक का हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल लास्ट तक इसको देखिएगा क्योंकि काफ़ी इंफॉर्मेटिव वीडियो रहने वाली है। तो सबसे पहले प्राइस एक्शन की बात करें तो पिछले पाँच दिन में आपको लगभग टू परसेंट के रिटर्न्स देखने को मिले हैं। लास्ट वन मंथ की बात करें तो ट्वेंटी सेवन परसेंट के रिटर्न्स है एंड लास्ट सिक्स मंथ में थर्टी सेवन परसेंट के रिटर्न्स है। लास्ट वन ईयर की बात करें तो सेवेंटी थ्री परसेंट के रिटर्न्स आपको देखने को मिलेंगे। बट एक चीज़ मैं यहाँ पे आपके साथ क्लियर करना चाहूँगा, लेकिन उससे पहले आप पिछले पाँच साल की बात करें तो seven hundred and seventy one percent के रिटर्न्स है एंड मैक्स चार्ट में भी आपके पास यहाँ पे फोर्टी सिक्स परसेंट के रिटर्न्स है। तो देखिए एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे है, जो चीज़ मैं आपके सामने क्लियर करना चाहूँगा, आप यहाँ पे एक चीज़ देख सकते हैं कि जो आपके पास स्टॉक है एक बार फिर से अपने जो फिफ्टी टू वीक्स का आप कह सकते हैं या फिर अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर है। चीज़ देखेंगे कि एक ऐसी ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। मैं बिल्कुल एग्जैक्ट यहाँ पे ट्रेंड लाइन बनाने की कोशिश करता हूँ, कुछ ऐसी ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो आपने एक चीज़ देखी है कि यहाँ पे स्टॉक जो है दो बार जो है बाउंस बैक किया है। सबसे पहले यहाँ पे आपने देखा कि स्टॉक जो है अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर था, देन उसके बाद भारी गिरावट आपको देखने को मिली है। सेकंड चीज़ क्या हुई है कि उसके बाद एक बार फिर से यहाँ पे स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई के ऊपर आता है, देन उसके बाद अगेन वहाँ पे आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है और स्टॉक नीचे चला जाता है। एंड अगेन यहाँ पे एक बार फिर से आपको जो स्टॉक है वो उसी लेवल के ऊपर देखने को मिल रहा है। यहाँ पे अब देखना ये होगा कि यहाँ से अब जो स्टॉक ऊपर जाएगा या फिर यहाँ से नीचे जाएगा। अगर मैं थोड़ा सा इसी चीज़ को और ज़्यादा डिटेल में जाने की कोशिश करूँ तो देखिए आपको यहाँ पे एक और ट्रेंड लाइन देखने को मिलेगी, तो मैं उसको भी मार्क करने की यहाँ पे कोशिश करता हूँ, अगर वो यहाँ पे क्लियर नजर आएगी आपको। तो देखिए कुछ ऐसी ही ट्रेंड लाइन आपको को मिल रही है, तो कुछ ऐसी ट्रेंड लाइन है। तो आप यहाँ पे देखेंगे, मैं थोड़ा सा इस चीज़ को और ज़्यादा आपके लिए आइडेंटिफाई कर देता हूँ। देखिए सबसे पहले यहाँ पे आपको इसमें ब्रेकआउट देखने को मिलता है, यहाँ पे स्टॉक सपोर्ट लेता है, देन उसके बाद थोड़ी गिरावट आपको देखने को मिलती है। देन उसके बाद आपने देखा कि यहाँ पे स्टॉक ने ब्रेकआउट दिया, उसके बाद रीटेस्ट करके स्टॉक लगातार गिरावट में आपको देखने को मिला। उसके बाद यहाँ पे आके स्टॉक ने देखिए कोशिश की ऊपर जाने की, बट यहाँ पे भी पॉसिबिलिटीज़ कम रही है। एंड यहाँ पे आपने देखा कि स्टॉक में आपको ब्रेकआउट देखने को मिलता है, स्टॉक ऊपर भी जाता है, बट अपना जो ऑल टाइम हाई है उसको टच करके एक बार फिर से नीचे आता है। देन अगेन जो स्टॉक है सपोर्ट लेवल के ऊपर कंसोलिडेट करता है। एक चीज़ यहाँ पे अच्छी हुई है कि स्टॉक ने अपनी जो सपोर्ट लाइन है उसके ऊपर कंसोलिडेटेड किया है, तो यहाँ पे चांसेस है कि ब्रेकआउट भी हो सकता है। तो वही चीज़ है कि यहाँ पे सबसे इम्पोर्टेंट वाला कि अब यहाँ से स्टॉक ब्रेकआउट देगा या फिर यहाँ से स्टॉक एक बार फिर से रिवर्सल करके नीचे आएगा। तो ये दो चीज़ें यहाँ पे आपको देखने को मिल रही हैं। तो वही है, मैं थोड़ा सा इस चीज़ को आपके सामने क्लियर करूँ तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा आपको ये एडवाइस करूँगा कि आप थोड़ा सा इंतजार कीजिए। अगर यहाँ पे आपको ब्रेकआउट देखने को मिलता है देन डेफिनेटली आपके लिए एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होगी। उसके अलावा आप थोड़ा सा इंतजार कर सकते हैं। बाकी देखिए यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ कंपनी के फाइनेंशियल्स के बारे में, तो यहाँ पे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कंपनी की जो परफॉर्मेंस हमारे पास है वो फाइनेंशियल कैसी है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं कि कंपनी ने कैसा परफॉर्म करके आपको बताया है। तो सबसे पहले यहाँ पे मार्केट कैप की बात करता हूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे 228 करोड़ की मार्केट कैप है। बट सरप्राइजली आप देखेंगे कंपनी का पी रेशो काफ़ी ज़्यादा है, 446 का पी रेशो है, जो कि एज़ कंपेयर अगर आप 40 की बात करें तो 40 से तो काफ़ी ज़्यादा अबव है। तो यहाँ पे एक सेलिंग प्रेशर नज़र जरूर आ, आ रहा है यहाँ पे, तो हो सकता है कि इसकी वजह से आपको गिरावट भी देखने को मिले। एंड उसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ रिटर्न ऑन इक्विटी की, काफ़ी ज़्यादा कम है, केवल वन परसेंट की रिटर्न ऑन इक्विटी है। एंड आपके पास अर्निंग पर शेयर zero point zero six है। एंड बुक वैल्यू का पॉइंट नाइन फाइव की बुक वैल्यू अगर आप कंपेयर करें कंपनी के शेयर प्राइस के साथ तो काफ़ी ज़्यादा कम है। एंड फेस वैल्यू टेन की रहेगी। अगर मैं परफॉर्मेंस वाइज बात करता हूँ तो काफ़ी फ्लक्चुएशंस आपको देखने को मिली है, बीच में अच्छा परफॉर्म किया है स्टॉक ने, बट बीच में गिरावट भी देखने को मिली है। एज इट इज़ आप देख सकते हैं कि जो लास्ट क्वार्टर वन भी हमारे पास रहा था वहाँ पे भी कंपनी की परफॉर्मेंस में आपको गिरावट देखने को मिली है। सेकेंडली नेट प्रॉफिट की बात करता हूँ तो यहाँ पे भी आपको देखिए काफ़ी अप एंड डाउन्स देखने को मिले हैं। बीच में कंपनी द्वारा अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया जा रहा था, बट बीच में आपको गिरावट भी देखने को मिली है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि क्वार्टर वन में अगेन कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी डाउन में आया है एंड यहाँ पे फिर से पॉसिबिलिटीज़ वही फिफ्टी फिफ्टी के चांसेस बन जाते हैं कि क्या यहाँ से अब लॉस क्रिएट होगा या फिर फिर से कंपनी प्रॉफिट में कम बैक करेगी। तो वही है, कंपनी फाइनेंशियली वाइज काफ़ी ज़्यादा वीक नज़र आ रही है। कंपनी के फाइनेंशियल्स आप खुद देख सकते हैं कि यहाँ पे बिल्कुल भी आप आइडिया नहीं लगा सकते हैं कि कंपनी का नेक्स्ट क्वार्टर कैसा रहने वाला है। तो वो चीज़ काफ़ी ज़्यादा देखिए यहाँ पे आपको आने वाले टाइम में दिक्कत में ला सकती है। बाकी रही बात शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो ये काफ़ी अच्छा है, लगभग फिफ्टी परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर्स के पास है। उसके अलावा ओवरऑल बात करते हैं अगर मैं स्टॉक की, तो देखिए यहाँ पे नो डाउट स्टील सेक्टर का penny stock है, बट कहीं ना कहीं कंपनी फाइनेंशियली वाइज थोड़ा स्ट्रगल कर रही है। उसके अलावा भी अगर मैं बात करता हूँ तो फिलहाल देखिए जो ट्रेंड लाइन मैंने आपको यहाँ पे दिखाई है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाली है। थोड़ा उस चीज़ के ऊपर अगर आप फोकस करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा। बाकी हम भी आपको अपडेट देते रहेंगे कि यहाँ से ब्रेकआउट होता है या फिर नहीं। बाकी देखिए फिर भी आप एक बार खुद एनालिसिस शुरू कर लीजिएगा। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है देन आप कमेंट कर सकते हैं। एंड अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमें जरूर सब्सक्राइब करें। बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।